तो उन्होंने कहा कि तेरह तारीख को कई लोग उनके घर गए थे।
राइट,
ये संदीप ने कहा आपके दोस्त को।
राइट।
और क्या कहा?
देन, uh, वही दिशा का उसको पता लग गया था सुशांत। देन सुशांत ने, uh, यही बात बताई Sandip Singh को। देन बस Sandip Singh ने वही कल कॉल कर दिया बाकी लोगों को। Then they will try to finish Sushant.
हम्म। आप ये बात CBI के सामने बोलने को तैयार हैं?
हाँ, व्हाई नॉट।
तो यह है दोस्तों sushant singh rajput के दोस्त गणेश हिवारकर और यह एक कोरियोग्राफर भी हैं। अब दोस्तों यहाँ पर इन्होंने बहुत ही बड़ा खुलासा कर दिया है। अब दोस्तों दिशा सालियान के मामले में जो लोग भी इन्वॉल्व हैं, जिन लोगों की वजह से दिशा सालियान आज इस दुनिया में नहीं है, सुशांत को इन सभी के बारे में पता चल गया था और सुशांत इन सभी को एक्सपोज करने वाले थे और एक कॉन्फ्रेंस मीटिंग करने वाले थे। अब दोस्तों सुशांत ने यहाँ पर Sandip Singh को ये सारी बातें बता दी थी कि वो एक कॉन्फ्रेंस मीटिंग करने वाले हैं और जो भी लोग दिशा सालियान के केस में शामिल हैं उन सभी का नाम मीडिया में लेने वाले हैं। अब दोस्तों यहाँ पर Sandip Singh ने क्या किया कि सुशांत के साथ बहुत ही बड़ा धोखा किया। Sandip Singh ने दिशा के गुनहगारों को फोन करके ये बता दिया कि सुशांत एक मीटिंग करने वाला है और तुम सभी लोगों के नाम वो मीडिया में लेने वाला है। अब दोस्तों जैसे ही उन सभी लोगों को ये पता चला कि सुशांत ऐसा कुछ करने वाला है तो वो लोग सुशांत के घर आए एक पार्टी के बहाने से और वहीं पर ही इन लोगों ने सुशांत के साथ इन्हीं लोगों ने हाथापाई की और इन्हीं लोगों ने सुशांत को ख़त्म कर डाला। ये सब कुछ दोस्तों कहा है सुशांत के फ्रेंड गणेश हिवारकर ने। अब दोस्तों ये जो कहानी सुशांत के फ्रेंड गणेश ने सुनाई है ये सौ टका सच है और बिल्कुल ऐसा ही हुआ था। हमने आपको दोस्तों पहले भी एक वीडियो बना करके बताया था कि सुशांत के घर में तेरह जून को कुछ लोग पार्टी के बहाने आते हैं और वही लोग सुशांत के साथ हाथापाई करते हैं और वही लोग sushant singh rajput को ख़त्म कर देते हैं। अब दोस्तों इस कहानी का जो मेन विलन निकला वो निकला Sandip Singh, क्योंकि उसने ही सुशांत को धोखा दिया और उसकी वजह से ही सुशांत की जान गई। अगर सुशांत को पहले पता होता कि Sandip Singh उनका खबरी है तो सुशांत कभी संदीप को कोई बात बताता ही नहीं। अब CBI को Sandip Singh को पकड़ना चाहिए और उसके साथ-साथ siddharth pithani को भी पकड़ना चाहिए और इनसे कड़ी से कड़ी पूछताछ करनी चाहिए, क्योंकि सुशांत के साथ तेरह जून को क्या-क्या हुआ, पार्टी में कौन-कौन आए थे और किस तरह से sushant singh rajput को ख़त्म किया गया, इसके बारे में पूरी जानकारी siddharth pithani को है। और दिशा सालियान के साथ क्या-क्या हुआ, उनकी पार्टी में कौन-कौन शामिल था और किसकी वजह से दिशा सालियान की जान गई, इन सभी के बारे में जानकारी Sandip Singh को है। तो कुल मिला के दोस्तों अब CBI को Sandip Singh और siddharth pithani को पकड़ना चाहिए और इन दोनों से कड़ी से कड़ी पूछताछ करनी चाहिए। अब दोस्तों इन दोनों को लेकर के आप लोगों के क्या ओपिनियन है और आप लोग को क्या लगता है और आपकी क्या राय है, आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताएं।